अब मैं आपको थ्री टी मेथड के बारे में बताने जा रहा हूं, ध्यान से सुनना। राइट, मैंने आपसे पहले बताया कि सिर्फ क्वालिटी और सिर्फ क्वांटिटी दोनों हमें बर्बाद करेगी, हमें दोनों के बीच में एक बैलेंस क्रिएट करना होगा। एक्सेसिव क्वालिटी के चक्कर में आपके क्या होगा, स्पीड धीमे होगी, बोरियत होगी, आपका दिमाग वॉन्डर करेगा, आप रिलैक्स रहोगे और अंत में क्या होगा, जब एग्जाम पास आने वाला होगा आपका सिलेबस छूट चुका होगा, आप अपना टास्क पूरा नहीं कर पाएंगे। अब हमें क्या करना है, now we are going to the balance between the sense of urgency, quality और क्वांटिटी को हम लोग मैनेज करने जा रहे हैं और मैं आपको सिखाने जा रहा हूं थ्री टी फॉर्मूला, और इसको इंप्लीमेंट कर लिया, every day every hour will be most productive and all toppers. कभी तुम व्यक्तिगत रूप से मिलना और पर्सनली, वो सेमिनार वाला नहीं, पर्सनली उनसे बात करना, you will find, या उनके ऑफिस में उनको काम करते हो, नेचुरल एनवायरनमेंट में उनको काम करते हो देखना, you will find a lot of sense of urgency. जितने भी ऑफिसर्स हैं, मुख्यमंत्री ने फाइल मांगी है, अभी तुरंत जो है तत्काल मीटिंग है, ये ऑडिट करके देना है, कोविड की रिपोर्ट आई है, सेंट्रल से टीम आ रही है, कितने वैक्सीन है, जल्दी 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 जल्दी, इस तरह से उनका जो है वो पूरा एक फोन पर रखा, दूसरा फोन, तीसरा फोन, चौथा फोन, ठीक है। अगर आपके आसपास कोई IAS ऑफिसर होंगे या जो सेगमेंट हमारे तो फैमिली में है, तो हमें यह बात पता रहती कितनी सेंस ऑफ अर्जेंसी होती है। मतलब वो अपनी गाड़ी की तरफ दौड़ रहे हैं, जल्दी जल्दी, उधर इधर मैडम निकल रही है, सर निकल रहे हैं, उधर पीए, जल्दी गाड़ी लाओ, जल्दी गाड़ी लाओ, उधर गाड़ी आ रही, धड़ाक से दरवाजा खुला, अंदर चलो, वहां चलना है, सचिवालय चलना है, मुख्यमंत्री आवास चलना है। इतनी सेंस ऑफ अर्जेंसी होती है। तो sense of urgency in officers की एक इनहेरिट जो है वो बहुत इंटीग्रल पार्ट होता है। तो आज से आपको क्या करना है, थ्री टी फार्मूला को फार्मूला करना है। थ्री टी फार्मूले में पहला टी है टाइमर, दूसरा टी है टारगेट्स एंड तीसरा टी है टाइम टेबल। लेकिन टाइम टेबल वो नहीं जो आप बनाते हैं, स्मार्ट टाइम टेबल जो मैं आज आपको बताने जा रहा हूं। तो पहला टी है टाइमर। आप जब भी पढ़ाई करेंगे, और ये फोन वाला टाइमर नहीं, फोन तो अपने से दूर रखना, उसको दूर रखने का तरीका बताऊंगा अभी, ठीक है, अभी लास्ट में जाऊंगा और मैं तुम्हें एक बड़ी मस्त सा मेथड बताऊंगा कि कैसे डिस्ट्रैक्शन, प्रोक्रेस्टिनेशन को कैसे हटाते हैं। तो पहला हो गया टाइमर। You must, आपको जो भी पढ़ाई करनी है, आप चाहे 45 मिनट पढ़ो, एक घंटा पढ़ो, दो घंटा पढ़ो, आप हमेशा टाइमर के अगेंस्ट पढ़ेंगे। आज से याद रखिएगा, ये उल्टा काउंटडाउन करेगा, टाइमर के साथ आप जाएंगे। 30-40 रुपए का एक आता है डिजिटल वाला, वो खरीद लो तो ज्यादा अच्छा है, ठीक है, बहुत ज्यादा जो है बहुत महंगी चीज नहीं है, 30 या 40 रुपए में तुम्हें आ जाएगा। आप टाइमर खरीद सकते हैं, टाइमर को यूज करिए, ठीक है। पहला चीज, यानी आप जितनी भी देर पढ़ने बैठेंगे आप एक टाइमर के अगेंस्ट बैठेंगे। दूसरा, आप जब भी पढ़ने बैठेंगे you must have the target for that chunk. पूरे दिन का टारगेट नहीं बनाना है कि हिस्ट्री 15 दिन में खत्म करनी है। शुरुआत के 10 दिन खाली यही सोचने में निकल जाता है कि हिस्ट्री खत्म करनी है, बाद के 5 दिन में कुछ नहीं खत्म होता है। हमें टारगेट्स बनाने की इस 45 मिनट, 1 घंटे या 2 घंटे जो भी मेरा स्लॉट है उसमें मुझे क्या आउटपुट निकालना है।
ठीक है, हम क्या करने जा रहे हैं, हम पाथ को नैरो कर रहे हैं, हम इसको संकीर्ण कर रहे हैं ताकि मेरा दिमाग जरा भी ना भटके। ये क्या करेगा, ये सामने टिक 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 तुम्हें बताता रहेगा कि you are losing your time, focus on this, exam day आ गया, एक घंटे में मुझे आउटपुट निकालना है। ये तुम्हें क्या बताएगा, मेरे एग्जैक्ट टारगेट्स क्या हैं। और अब आ जाते हैं टाइम टेबल, यानी कि पूरे दिन का आउटपुट हम मैनेज कैसे करेंगे, इस पे हम बात करने जा रहे हैं। Now next one three T में टारगेट्स। टारगेट्स का मतलब होता है that is calculated goals. Target ऐसा नहीं बनाना आज मैं बिपिन चंद्रा खत्म कर दूंगा, नहीं, मैं अगर एक घंटे में दस पेज पढ़ता हूं और एक घंटे मेरा स्लॉट है तो मैं जो है दस या ग्यारह पेज का मैं एक टारगेट लेके चलूंगा, या मुझे तीन आंसर इस पैंतालीस मिनट में लिखने हैं, या मुझे इतनी चैप्टर रिवीजन करना है। ये एग्जैक्टली जो है वो रियलिस्टिक गोल आपको लगाने हैं, आइदर पेज या चैप्टर, जो भी आपको रियलिस्टिक, ऐसा हाइपोथेटिकल नहीं कि पता चला आपका डब्ल्यूपीएम यानी वर्ड पर मिनट आप जो है मुश्किल से चार पेज पढ़ पाते, एक घंटे में चालीस पेज का आपने टारगेट बना लिया ना। रियलिस्टिक बनाना है, जो मतलब औसत हो, उसमें आप पांच से दस परसेंट का इन्हेंसमेंट कर सकते हो, ओनली फाइव एंड टेन। यानी कि अगर मैं दस पेज पढ़ पाता हूं एक घंटे में तो मैं बारह का जो है टारगेट लेके चलूंगा या ग्यारह का टारगेट लेके चलूंगा, ठीक है, ये हो गया। Next one time table. Time table आपको स्मार्ट टाइम टेबल बनाना है। टाइम टेबल का एक बड़ा इंपॉर्टेंट है, यहां जो स्मार्ट मैं बनाने जा रहा हूं, that is, कहेंगे सर ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? एक्चुअली मैं जब चार्ल्स डुहिग की बुक पढ़ोगे द पावर ऑफ हैबिट, ठीक है, द पावर ऑफ हैबिट, तो पावर ऑफ हैबिट में यह कहा गया है कि हमारे दिमाग का न्यूरल सिस्टम होता है। जब हम कोई भी काम, जैसे आप सिंपल सा, जैसे नेचर कॉल हो गई, आपको टॉयलेट जाना होता है, तो आपने देखा होगा सुबह आप उठे तो कई लोगों को सुबह उठने के साथ साथ जो होता है वो क्या होता है, उनको प्रेशर बन जाता है और चले जाते हैं। कहां से आखिर ये शरीर को कैसे पता चला? या कई लोगों को चाय पीने की, बेड टी पीने की आदत है, किसी को सिगरेट या तंबाकू की जो आदत होती है अलग अलग जगहों पे, उसके बाद क्या होता है उनको जो है प्रेशर बनना शुरू होता है और वो जो है नेचर कॉल के लिए चले जाते हैं। कैसे ये हुआ? हमारी बॉडी में हैबिचुअल सिस्टम जनरेट होता है, न्यूरोलिंक्स हमारे जनरेट होते हैं। हमें पढ़ने की भी आदत बनानी पड़ेगी, अपने शरीर को काफी हद तक उसी एटमॉस्फेयर में रखिए, इस टाइम जोन पर उसको शरीर को आदत है कि ये बारह एक बजे का जो समय है या बारह बजे का जो समय है, इस वक्त में इस शरीर को जो है वो सीधे बैठने की आदत है। सो सबसे पहले आपको उस टाइम जोन में, अगर आप नहीं भी पढ़ पा रहे हैं, आपका मन भटकता है, भाई मेरे नॉवेल लेके बैठ जाओ। अगर नहीं पढ़ पा रहे तो भी अगर तुमने कहा मुझे एक से, मैं बहुत इंपॉर्टेंट बात करने जा रहा हूं, तीन किताबें, एटॉमिक हैबिट पढ़ लेना, चार्ल्स डुहिग की पावर ऑफ हैबिट पढ़ लेना, ये आप और जो ट्वेल्व रूल्स ऑफ ब्रेन, ये तीन किताबें अगर पढ़ लेना, बड़ी मोटी मोटी किताबें हैं। जब आप इन तीन किताबों को पढ़ोगे, जो, अ, जॉर्डन्स की बुक्स है, इनको जब पढ़ोगे तो वो यही कहते हैं, भाई उस एटमॉस्फेयर में बैठो, बारह बजे मैंने टाइम रखा है, मुझे बारह बजे बैठना है, कुछ नहीं होगा, हम यार वेद प्रकाश शर्मा की किताब पढ़ेंगे और बताओ, हम चाचा चौधरी पढ़ेंगे, लेकिन बारह से एक मुझे बिस्तर पर नहीं जाना है, बारह से एक मुझे घूमने नहीं जाना है। अगर मैंने टाइम टेबल में ये टाइम फिक्स किया, I will sit on my chair. देखें कितने दिन तक दिमाग भटकता है। पहले शरीर को ट्रेन करो, मन अपने आप ट्रेन, फिर दिमाग अपने आप ट्रेन होना शुरू हो जाएगा। इसको, इसको बहुत आराम चाहिए होता है, ये बहुत ज्यादा जो है वो स्टाइल मारता है। तो आपको जो टाइम टेबल आपने बना लिया उसमें बैठो, बैठो, शतरंज खेलो, देखे कहां जाता है दिमाग। इंटरेस्ट की नॉवेल पढ़ो, कॉमिक्स पढ़ो, दो चार दिन ही तो होगा, फिर धीरे धीरे कुछ समय बाद बॉडी को आदत हो जाएगी। 12 से 1 is your alert time. इसको हम लोग साइकार्डियन साइकिल भी बोलते हैं, उसको आपको बॉडी साइकिल को चेंज करना पड़ेगा। क्लियर है सर? गो ऑन। पहला। अगला जो है वो टाइमर होता है। टाइमर मीन रन इन टाइम। ये सेंस ऑफ अर्जेंसी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट। ये आपके पूरे फोकस को, जब ये घड़ी की जो है वो भागेगा तो अरे यार मेरे पास 40 मिनट बचा है, अभी कितने पेज है, अरे मेरे पास 30 मिनट बचा है, मेरे पास 20 मिनट बचा है, तो आपको क्या होगा कि वो एक घंटे में आपको एग्जॉस्ट कर देगा। आप पूरी तरह से फोकस रहेंगे क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों को मेजर में। क्वालिटी में आपको समझ में आएगा और क्वांटिटी में आप रनिंग को दोनों को मेंटेन करते हुए चलेंगे। अब हम आगे आ जाते हैं। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं प्रोक्रेस्टिनेशन को कैसे, क्या आपको डिस्टर्ब कर रहा होगा, ये वेब सीरीज डिस्टर्ब कर रही होगी, मोबाइल डिस्टर्ब कर रहा होगा, थोड़ा देर चाय, गाना, सावन, यही सब डिस्टर्ब कर रहा होगा, कर रहा होगा, हां या ना। आज आपको इसको एक बहुत इंपॉर्टेंट बच्चों का मेथड बताता हूं, लेकिन ये बहुत काम करने के बाद है और पूरी दुनिया में मोस्ट एक्सेप्टेड, मोस्ट जो है वो एक्सेप्टेड चीज मानी जाती है। And that is known as cardboard technique. How to avoid distraction and procrastination. यानी आपका जो दिमाग विचलित होता है या प्रोक्रेस्टिनेशन यानी टाल मटोल करने की आदत आज से आप खत्म कर दोगे। इस तरफ मैंने आपको कुछ चीजें दिखाई है। पूरी दुनिया में ये पूरी दुनिया का एक्सेप्टेड मेथड है, one of the best method माना जाता है। आपने देखा होगा साइन बोर्ड, इस तरह का साइन बोर्ड देखा होगा, लिखा होता है ना नो पार्किंग, इसका मतलब है यहां पर गाड़ी पार्क नहीं करनी है, यह मतलब है रुकना है आपको। आपने अभी सड़कों पे देखा होगा, कहीं आसपास देखा होगा, हॉस्पिटल के पास नोटिस किया है साइन बोर्ड्स पूरी दुनिया में, चाहे कोई भी भाषा हो, चाहे चाइनीज हो, स्पेनिश हो, फ्रेंच हो, हिंदी हो, इंग्लिश हो, पूरी दुनिया में आप देखते हैं कि इस तरह के साइन बोर्ड्स अपनी अपनी जगह पर होते हैं कि जो राहगीर है, जो लोग हैं, उनको इंस्ट्रक्शंस दिए जाने हैं। ठीक है, हमारा दिमाग इन इंस्ट्रक्शंस को रिसीव करता है क्योंकि हम इसके लिए अभ्यस्त और हम इसके लिए एक महत्वपूर्ण तरीके से जाने जाते हैं। सबको पता है गाड़ी नहीं पार्क करनी है सड़क किनारे, लेकिन यह साइन बताता है कि यहां आपको गाड़ी पार्क नहीं करनी है। हमारा दिमाग क्या होता है, ढेर सारे विचारों में खोया होता है। जैसे ही इसको आप कार चला रहे हो, ढेर सारी चीजें सोच रहे हो, ढेर सारी चीजें समझ रहे हो, लेकिन अचानक से जैसे ही आप ये बोर्ड देखते हो that is a stop, तो आप क्या होता है ब्रेक मारते हो कि जेब्रा क्रॉसिंग, आपका दिमाग अरे जेब्रा क्रॉसिंग आ गया, लोग अभी निकलेंगे यहां से। अचानक से रेड लाइट होता है, आपने सिग्नल देखे होंगे, तो that is क्या होता है, हमारा दिमाग इसको तुरंत रिसीव करता है। नहीं तो आप खोए खोए निकल जाओगे, उधर से कोई आ रहा है उसको उड़ाते हुए निकल जाओगे। तो ये क्या होता है, ये हमें बताता है, ये हमें बताता है बाइक रूट है, यहां पर जो है मोटरसाइकिल लेके नहीं जाना है, यहां केवल साइकिल चलेगी, या यहां पर बच्चे जो है वो स्कूल जा रहे हैं, ये क्रॉसिंग है, यहां पर आपको गाड़ी इससे पहले रोकनी है। तो हमारा दिमाग क्या होता है, इसको तुरंत क्या करता है, इसको तुरंत रिसीव कर लेता है। एक्चुअली में जब हमारा प्रोक्रेस्टिनेशन यानी डिस्ट्रैक्शंस होता है तो हमें इन सिग्नल को यूज करना नहीं आता है। हमें लगता है यार आज ऐसे कर, भाई कसम खा रहा हूं शाम तक आज हम नेट ऑन नहीं करेंगे, ऐसे होता है ना, शाम तक नेट ऑन नहीं करेंगे, एक आध घंटा बीता, अरे यार ऐसे हाथ होता है, सोशल मीडिया जिसको लत लगी है, थोड़ा नहीं नहीं अभी नहीं, आज तो कसम खाई है, अंदर चल रहा था, ऐसे थोड़ा हाथ पैर करते हैं, चल यार देख ही लेते हैं, लाओ क्या आया है। फिर उसके बाद तो फिर कहानी, जब एक बार उंगली चली गई उस पर, ऐसे मचलती है उंगलियां, ठीक है, एक बार चली गई, लाओ थोड़ा सा ये देख ले, किसी की रिप्लाई कर दे, फिर किसी की अच्छी बात, हा हा हा, यस नो इमोजीज और ये सब भेजना, बस हो गया काम खत्म, मामला फिनिश। हमें करना क्या होगा, हमें यही मेथड अप्लाई करना होगा जो पूरे विश्व में अपनाया जाता है, कार्डबोर्ड टेक्निक। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट बात करने जा रहा हूं। उन तीन चार चीजों की लिस्ट बनाओ जो तुम्हारी लाइफ में डिस्ट्रैक्शन का काम करती हैं, either social media, either TV, web series, कुछ भी हो सकता है। आपको अपने जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो हमारे दिमाग के अंदर और विचारों के अंदर, छियासी हजार थॉट में कहां गया, कौन सा इंस्ट्रक्शन दिया, किसको याद है यार, हमने जाने कितनी कस्में खाई थी, सुबह चार बजे उठेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, ये छोड़ देंगे, उसको पकड़ लेंगे, सब खत्म। वो छियासी हजार में तुम्हारा दिमाग ही नहीं ढूंढ पाएगा, प्रोसेसिंग नहीं कर पाएगा कौन सा थॉट, कौन सी कसम खाई थी। अब इसमें क्या होगा, अपने इंस्ट्रक्शंस को विजुअलाइज करा दो। This is one of the best method. आप मानते हैं, आप ये मानते होंगे पूरी दुनिया में चाहे कहीं भी आप चले जाओ, भाषा कुछ भी हो सकती है, साइन बोर्ड्स पूरी दुनिया में इस्तेमाल किए जाते हैं। This is one of the most universal accepting methods instruction लोगों को देने के लिए। सो, हम अपनी कमरे में, अपनी पढ़ाई में क्यों नहीं इस्तेमाल कर सकते? यस, कर सकते हैं। हम मैंने एक सिंपल सा ऐसे गत्ता वत्ता ले लेना, दफ्ती कोई बहुत ज्यादा खर्च वर्च करने की जरूरत नहीं है, कोई दफ्ती वफ्ती मिले ऐसे ले लेना, ठीक है, जिसको स्टैंड के रूप में बना सको, ऐसे फोल्ड करके झोपड़ी नुमा स्टैंड बना लेना। और जो भी इंस्ट्रक्शन है, आजकल तो स्टिक विस्टिक बोर्ड आ गया, नहीं तो सफेद कागज इस पर चिपका देना। मान लो तुम्हें फोन इस्तेमाल नहीं करना है, फोन आपने बंद किया और उसके सामने उठाकर रख दिया, no phone six P M till six P M, आपको छह बजे तक फोन नहीं हाथ लगाना है। तो क्या होगा, ऐसा नहीं मैं नहीं कहूंगा कि आप जो है वो सोचेंगे कि मैं सर फिर भी उठा लेता हूं, कोई बात नहीं, आप उठाओगे, गाड़ी लोग पार कर देते फिर भी चालान कटता है ना, लेकिन आपके दिमाग को जब विजुअल इंस्ट्रक्शंस मिलते हैं तो कुछ समय बाद वो उसको एक्सेप्ट करना शुरू कर देता है। ये डिपेंड करेगा how much addicted you are, आप कितने ज्यादा एडिक्टेड हो। तो या तो पहले फोन तो ऐसी जगह उठा के लॉक वॉक करके रख दो, चाबी कहीं और रख दो कि भैया छह बजे तक उठाना नहीं है, या आप एक कार्डबोर्ड टेक्निक का इस्तेमाल करो। जान लो टीवी पे तुम्हें वेब सीरीज देखने की आदत है, no TV till Sunday, no TV till Saturday, तो आपके सामने क्या होगा, विजुअल होगा। तीन चार पांच दिन तक जब उसको देखोगे, इंस्ट्रक्शंस तुम्हें मिलेंगे, then you realise it, आपका दिमाग क्या होगा, उस थॉट को सबकॉन्शियस माइंड में लेकर जाएगा। You are finding, इसको आप सोचना शुरू कर दोगे, इसके नुकसान बहुत हैं, क्योंकि हमें क्या होता है, जो एडिक्शंस होते हैं वो हमें पता ही नहीं होते। एडिक्शन जो होता है वो हमारे दिमाग के एक बड़े हिस्से को प्रभावित करता है और हमें ललचाता है। हमें उस एडिक्शन को तोड़ने के लिए इंस्ट्रक्शन की जरूरत पड़ेगी, एडिक्शन को तोड़ने के लिए इंस्ट्रक्शन की जरूरत पड़ती है। तो आपको जब इंस्ट्रक्शन दिखाई पड़ेगा टीवी नहीं देखनी है अगले संडे तक, नो वेब सीरीज, एक बार होगा, दो बार होगा, आप देख लोगे, लेकिन आपके अंदर एक गिल्ट फीलिंग आनी शुरू होगी। After some time you will find the way, नहीं यार इसके तो नुकसान है। तुम उस एडिक्शन के बारे में सोचना शुरू कर दोगे जो अभी तक तुम कॉन्शियसली सोच नहीं पा रहे थे। जैसे ही डोपामाइन आता है, अरे किसी ने बताया अबे जानता है वो नई वाली वेब सीरीज आई, देखा यार बहुत मस्त है, बहुत आसम है। अच्छा, अब क्या हुआ, डोपामाइन आया, तुरंत लालच पैदा होनी चाहिए, दिमाग के अंदर का हिस्सा है, तुरंत अरे चलो मूव करते हैं, देख लेते हैं यार, चल यार कर से पढ़ेंगे। लेकिन जब आपके सामने इंस्ट्रक्शंस क्लियर होगा कि आपने आपके अपने सबकॉन्शियस माइंड में क्या आया, you will start visualising. ये लोग क्या है, पूरी दुनिया में ये लोग बेवकूफ नहीं है, पूरी दुनिया में किसी भी देश में चले जाओ, कोई भी कल्चर हो, मानते हो कि ये एक्सेप्टेड है, वहां हो सकता है चाइनीज में लिखा हो सकता है, फ्रेंच में लिखा हो, लेकिन लिखा होगा इंस्ट्रक्शंस। मानते हो यस या नो? तो ये इंस्ट्रक्शन हम अपने लिए, क्योंकि इसके पीछे एक साइकोलॉजिकल रीजन है, तो वो रीजन मैं तुम्हें यहां दे रहा हूं। Use, start using sign board technique right now. आप जो जो भी इंस्ट्रक्शन वहां लिख दो, do it, let be the funny, because ये इस्तेमाल किया जाता है तो ये क्यों नहीं हम कर सकते हैं, आप ये सोच लो। So this is the one of the best funda. आप कार्डबोर्ड बनाइए, जो डिस्ट्रैक्शन है धीरे धीरे आप देखेंगे आपका दिमाग डिस्ट्रैक्शन से हटना शुरू हो जाएगा। So this is the basic sense of urgency. And the last thing is very important, that is smart time table. Smart time table is all about आपको अपने हर घंटे का पर्पस पता होना चाहिए। अगर आपको पर्पस नहीं पता है सब कुछ बेकार है। एक टाइम टेबल आप ऐसे बनाओ, सपोज that मैं मंडे का टाइम टेबल बना रहा हूं, I am writing the Monday time table. तो आप क्या होता है मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे सब लिख डालते हो, गोजा गाजी टिक टाक टुक टाक ऐसे करते रहते हो, वो नहीं कर रहा है। अब यहां पर क्या होगा, आपको थोड़ा सा एक जो है लार्जर टाइम टेबल बनाना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल ये मेरा टाइम टेबल है, मैंने यहां लिखा टाइम यानी समय, टास्क मुझे कार्य क्या करना है, उद्देश्य क्या है इस कार्य का, यह भी स्पष्ट कर रहा है। दिमाग को अगर हैबिट बनानी है किसी चीज की तो दिमाग कभी भी लार्जर गोल को नहीं उठाता है, वो माइक्रो यानी उसको क्यों कर रहा है उसको आपको पर्पस बताना पड़ेगा। बिना पर्पस के कभी हेडिंग आपकी जो कभी एक्सेप्टेंस नहीं आएगी। मैं आपको एग्जांपल देता हूं, आप में से कई लोग सुबह जल्दी नहीं उठते होंगे, रात भर जगते होंगे। अब किसी दिन किसी ने कहा कि सुबह जल्दी उठना चाहिए, बहुत तेज वो लोग होते हैं, आपने कहीं वीडियो वीडियो देखा, किसी ने कहा पापा ने समझाया, लेकिन जब ऐसे ही आपने अलार्म लगाया, आपको पता ही नहीं कि सुबह आपको उठना क्यों है। अचानक से क्या हुआ, आप सुबह अलार्म बजा, बंद करो यार मस्त नींद आ रही है, आप सो जाते हैं। अक्सर ऐसा हुआ होगा। लेकिन ऐसा भी हुआ होगा कि आप सुबह आपको उठने की आदत नहीं, आप नाइट बर्ड हैं, कोई बात नहीं है, सुबह आपको गाड़ी पकड़नी, फ्लाइट पकड़नी, कहीं जाना है, कोई बहुत अर्जेंट है, किसी से मिलना है, ठीक है, अचानक से आप देखेंगे आपकी नींद खुल जाती है। ये आप ही हैं, नींद आपकी ऑटोमेटिकली खुल जाती है। गाड़ी पकड़नी है, एरोप्लेन पकड़ना है, कुछ भी है, किसी से मिलना है, कोई बहुत अर्जेंट वर्क है जो नुकसान हो सकता है, नींद खुल जाती है। Why? Because at this time your mind knows the purpose. इस समय आपके दिमाग को उद्देश्य पता है और आपको पता है कि मुझे कैसे आउटपुट देना है, एक्सेप्ट it और नॉट मुझे बताना। सो, यहां पर हमें टाइम टेबल जब बनाना है, that is a time, आप सबसे पहले समय लिखेंगे, कौन सा कार्य करने जा रहा हूं। अब इसमें स्पष्ट लिखेंगे, आप लिखते हैं रीडिंग रीडिंग रीडिंग, ऐसे ना लिखते हैं, नहीं रीडिंग नहीं, टास्क मेरा क्या है, history.
मैं रीडिंग, आप ऐसे लिखते हैं ना, पढ़ाई, स्टडी टाइम, स्टडी टाइम, ऐसे बनाते हो ना टाइम टेबल। भाई स्टडी टाइम, दिमाग समझ रहे कौन सी स्टडी यार, ये तो बोझ लेके घूम रहा है, स्टडी तो वैसे इतना भारी शब्द है, बिल्कुल पसंद नहीं है उसे। तो क्या होता है, that is a history मैं पढ़ने जा रहा हूं या मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ने जा रहा हूं। पर्पस, पर्पस मैं प्री के लिए पढ़ूंगा या मैं मेंस के लिए पढ़ूंगा या मैं आंसर राइटिंग करूंगा। For example very specific in your time table. And the last one is remark. हुआ कि नहीं हुआ? मैं नौ बज के बीस मिनट पे पढ़ने बैठा, आदतों के अनुसार बीस मिनट मैंने प्रोक्रेस्टिनेट किया। लिखो यहां पर minus twenty minute remark, I was not good, I was not good. जितना अपनी आंखों को दिखाओगे कि पाप क्या है, उतना उसको रियलाइज करेगा वो। ठीक है भाई, अभी क्या, अरे बीस मिनट, अरे चल यार भाई कवर कर लेगा, रात में ज्यादा पढ़ लेंगे। नहीं, लिखो यहां पर माइनस ट्वेंटी मिनट्स, मैं इतना प्रोक्रेस्टिनेट किया, मैं देर से बैठा, यहां रिमार्क में डालो। So this is your one day time table, diary बनाओ इसको। That is a time task specific, no study. आप लिखते हो ना study time, study time, no study time. What is the meaning of study? Habit कभी बनेगी नहीं आपकी, आपको उसके जो है वो माइक्रो लेवल पे जाना पड़ेगा। What I am going to read it, history, modern history. Purpose क्या है मेरा? I have to learn, revise मैं करने जा रहा हूं, हो सकता है मैं रिवीजन कर रहा हूं हिस्ट्री का, हो सकता है कि मैं आंसर राइटिंग हिस्ट्री करने जा रहा हूं, हो सकता है मैं न्यू चैप्टर पढ़ने जा रहा हूं। आप यहां पर्पस लिखेंगे। Your mind must be very very collective होना चाहिए, वहां पर टू द पॉइंट फोकस होना चाहिए ना। मैं इसका रिमार्क दूंगा, मेरा आउटपुट क्या रहा। When you do this, अगर आप ये कर ले जाते हो तो यकीन मानिए जो Topper's हैं कोई बहुत बाहर से नहीं आते हैं। आप पूछते हो ना, आज एक बच्चे ने क्वेश्चन किया, सर वो बुक लिस्ट बता दीजिए टॉपर वाली। ठीक है, मुझे तो एक आज आईएफएस का ट्वीट मिला, आईएफएस का, उससे किसी बच्चे ने पूछा उससे कि सर टॉप कर रहे, आप लोगों ने पढ़ा होगा, अखबार में आया हुआ है, ठीक है, तो वो पूछा कि आप सर बता दीजिए फर्स्ट अटेम्प्ट में टॉप कैसे गए। उसने लिखा कि भाई मुझे पता होता तो मैं नहीं टॉप कर जाता फर्स्ट अटेम्प्ट में, और बिल्कुल सही बात कही है। आप कई बार ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं जिसका रिलेवेंस नहीं है। आपके हाथ में सिर्फ कर्म है, सिर्फ कर्म करिए, ओरिएंटेड करिए। Topper's बेसिकली इस तरह से अपना माइक्रो मैनेजमेंट, इसको बोलता जाता है माइक्रो मैनेजमेंट करते हैं। एक एक घंटे को वो निचोड़ लेते हैं। यही NCERT उनकी सफलता का आधार बन जाता है, आपकी कब्रगाह बन जाती है। यही लक्ष्मीकांत वो जो है टॉप कर जाते हैं और आप जो है उसी लक्ष्मीकांत के बोझ के नीचे खत्म हो जाते हैं, बोरिया बिस्तर उठाकर अपने गांव देहात लौट जाते हैं। तो सवाल यह है कि 24 घंटे को यूटिलाइज करने के लिए sense of urgency is one of the most powerful tool in your life. तो जो मैंने आज आपको मेथड्स, जो मैंने थ्री टी मेथड्स, जो आपको मैंने जो है सारी चीजें बता दी, अगर आज से तुमने इसका प्रयोग करना शुरू किया, nobody can stop you in the life. आपको संसार में कोई भी सफल होने से रोक नहीं पाएगा, इस बात की मैं आपको गारंटी दे रहा हूं। यही 24 घंटे आपके लिए वरदान बन जाएंगे। और अगर आपने मजे मजे में इस तरह से जो है वो मौज मौज में आपने काटा कि चल यार अभी तो बहुत टाइम है, तो भैया मियांडर करोगे, IAS की तैयारी शुरू करोगे, पीसीएस का फॉर्म डालोगे, लोअर का परीक्षा का वेट करोगे और चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी में चयनित होगे। यही होगी कहानी। IAS की तैयारी करोगे, पीसीएस का जो फॉर्म डालोगे, लोअर के रिजल्ट का वेट करोगे और हो सकता है जो है लोको पायलट या चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी में ज्वाइन करोगे, because you are meandering.
आप अपने टाइम को मियांडर कर रहे हैं, ये आपको नहीं करना है। You must be very much focus, your tight is very much like a tight rope walk, एक जो है वो दीवार पे चलने जैसा, और मुझे इसी तरह से चलना है। क्लियर है? तो आज से sense of urgency is very important. जो मैंने थ्री टी मेथड बताया वो आपको यूज करना है, every time every minute count. और इसके बाद मैंने कार्डबोर्ड टेक्निक्स बताई है। दुनिया में ऐसा कोई व्यक्ति नहीं जिसको प्रोक्रेस्टिनेशन ना होता हो या जिसको कोई भी चीज को लालच ना हो। इन Topper's को भी लालच आता था, लेकिन इन्होंने अपने माइंड को कंट्रोल करना सीखा। आपको यह तो बताया जाता है कि माइंड को कंट्रोल करो, अपने आप को कंट्रोल करो, लेकिन कैसे, इसके बारे में बातचीत नहीं की जाती है। मैंने लॉजिक के साथ दिया, आप मुझे इसमें इलॉजिकल साबित नहीं कर सकते। पूरी दुनिया में यह मेथड इस्तेमाल किया जाता है, हम क्यों नहीं इस मेथड को इस्तेमाल करते हैं? हमारी भारतीय पढ़ाई की पद्धतियों में बहुत ज्यादा डिस्ट्रैक्शंस हैं और इस तरह से टाइम टेबल बनाना है। जुड़े रहिए, आपको मंडे मेरे साथ एनसीईआरटी आंदोलन का पार्ट बनिए। और एक चीज और ध्यान रखिए, आपको ये मंडे से मेरी क्लास शुरू हो रही है एनसीईआरटी आंदोलन की, बहुत लोग इसके साथ जोड़ सकते हैं। जी हां, मैं ज्योग्राफी इसके साथ शुरू कर सकता हूं, तो इस आंदोलन का हिस्सा बनिए, मेरे साथ इस तरह की नई नई चीजें सीखते रहिए। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूं, उसको याद रखिएगा। जीएस के लिए मैंने एक नया चैनल शुरू किया है, ओजांक जीएस एनसीईआरटी। इसके बारे में ध्यान से समझ लीजिए और जान लीजिए। ओजांक जीएस एनसीईआरटी चैनल मैंने शुरू किया है, that is a YouTube channel है, एक डेडिकेटली है, ठीक है, ये बिल्कुल अलग तरह का एक चैनल है जहां जीएस के बारे में, वैसे मैंने आज सुबह लाइव क्लास ली, तो इस चैनल पे जाके इसको सब्सक्राइब कर लेना। जैसे कल रात में मैंने क्लास ली, यहां पर मैं स्टैटोडायनेमिक अभी बता रहा हूं, स्टैटोडायनेमिक कि एक न्यूज़पेपर, आज सभी लोगों ने क्लास किया नहीं की? मैंने आज एक न्यूज़पेपर, आज के न्यूज़पेपर को बेस बनाकर एनसीईआरटी का एक चैप्टर पढ़ा है। कल मैंने क्या पढ़ाया था? मैंने बाबा रामदेव और आईएमए का करंट अफेयर्स के विवाद को लेकर प्राचीन भारत में आयुर्वेद कहां कहां है, एनसीईआरटी के टू द पॉइंट नोट्स मैंने आपको बताए कि उसको आपको कैसे पढ़ना और बहुत ही स्मार्ट नोट्स आपको दिए। तो अगर आपको ये चीजें लगातार पानी है, कल को मैप बेस्ड क्वेश्चन लेकर आ रहा हूं या तमाम तरह की चीजें, तो मेरा एक और डेडिकेटेड चैनल मैंने यूट्यूब बनाया है, ओजांक जीएस एनसीईआरटी, उसको सब्सक्राइब कर लेना, मत छोड़ना। हो सकता है मैं आज रात में ही कोई लाइव क्लास ले लूं या कल अर्ली मॉर्निंग में कोई भी लाइव क्लास ले लूं, और हो सकता है कल मैं एक नया टॉपिक के साथ आपके साथ डिस्कशन करूं और वहां पर मैं आपको स्टैटोडायनेमिक यानी करंट में जो चल रहा है और एनसीईआरटी कैसे उसके साथ अटैच करके पूरी जानकारी को किया जा सकता है वो मैं आपको बताऊंगा। कैसी लगी थी आज की क्लास जब मैंने आपको आज एमएसपी जो हमारे सरकार ने घोषित की है, एमएसपी को मैंने आधार बनाते हुए मैंने एग्रीकल्चर प्रॉब्लम को जोड़ा था, तो एक आपको एक लिंक मिला कि यार अखबार और जो है एनसीईआरटी कैसे एक दूसरे के साथ इंपॉर्टेंट हो सकती है। तो डेफिनेटली इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ओजांक जीएस एनसीईआरटी, राइट। मैं लिंक भी इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भेज दूंगा। टेलीग्राम चैनल से मेरे जुड़े रहिए, मेरी टीम लगातार उसके जो है वो लिंक शेयर कर रही है, डिस्क्रिप्शन में भी डाल देगी। टेलीग्राम में मैं अभी जो मैंने आपको पढ़ाया यहां पर मैं उसके क्विज आज अपलोड करने जा रहा हूं। जी हां, कि उसके टेस्ट आप देखिए कि एग्जाम में उस तरह के क्वेश्चन कैसे आ सकते हैं। तो मैं ऐसे ही डेली जो करंट अफेयर्स के टॉपिक्स आ रहे हैं उनको बेस बनाते हुए एनसीईआरटी में कैसे स्मार्ट नोट्स बनाते हैं और कैसे कहां से जोड़ते हैं उसके बारे में डेली बताता रहूंगा।
मेरी कोशिश है कि आप हर मंच पर जो है ताकतवर बने, सफल होकर निकले, ओजांकियंस की वैल्यू है और अपने आप को टॉप हंड्रेड के अंदर लेकर आए। ये मेरी लगातार कोशिश है और मेरे ख्याल से आपने ये देखा होगा कि मेरे हर क्लास को एक बहुत ही रिसर्च के साथ मैं आता हूं, लॉजिक के साथ आता हूं, वो लॉजिक जो आप भी कहते हैं हां सर ये मेरी लाइफ का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। लेकिन दोस्तों याद रखिएगा, कोई भी आंदोलन अकेले नहीं खड़ा होता है, उसके लिए कई लोगों की मेहनत होती है और उसके लिए आप लोग भी इन वीडियोस को उन तक पहुंचाते रहिए जो भटक रहे हैं, जो अभी जो है वो सही रास्ते पर नहीं जा रही, आपकी जिम्मेदारी है। और मैंने आपको बताया कि एक गिफ्ट मैंने आपको दिया ओजांग ऑडियो बुक की, उस ऑडियो बुक को डाउनलोड करें, वहां पे चलें, उसमें नए नए प्रोग्राम्स मैं और भी शुरू करने जा रहा हूं, तो डेफिनेटली उससे भी हमें काफी बेनिफिट होगा।